कॉन्फ्रेंस बुलाई है, क्या मामला है?
आज का हमारा मुख्य उद्देश्य है, सर, तीन चार दिनों से मैं अपने सरपंच साथियों से सुनने में आया कि कुछ लोग एक भ्रम फैला रहे हैं कि तीस तारीख को पंचायत एसोसिएशन की बैठक है हरियाणा निवास पर, लेकिन हमारी एसोसिएशन के पास ऐसा कोई भी सरकार की तरफ से ना ही कोई निमंत्रण आया है और ना ही हम बगैर किसी आधिकारिक निमंत्रण के वहाँ जाएँगे। ये मेरे को पता लगा कि सरकार एक प्रोपगेंडा रचना चाहती है। कुछ हर ज़िले से अपने जो पेड साथी है, जैसे रैली से पहले कुछ लोग गलत प्रचार कर रहे थे एसोसिएशन के खिलाफ, ऐसे ही अब कुछ लोगों को बुलाकर थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ लॉलीपॉप देकर ये दिखाना चाहते हैं कि पंचायतों की मांगें पूरी कर ली, कर दी हमने। लेकिन हम सरकार को चेताना चाहते हैं कि सरकार बिल्कुल घबराई हुई है हमारी रैली, जो रैली हुई थी, क्योंकि गाँव से जुड़ी हुई हर यूनियन ने हमारी पंचायत एसोसिएशन का समर्थन किया था, जिसमें हमारी मनरेगा यूनियन भी है, सफाई कर्मचारी भी थे और नंबरदार एसोसिएशन भी, सभी के सभी एकजुट है और सरकार आने वाले लोकसभा चुनाव से इस बात से घबराई हुई है। जब तक पूर्ण पंचायती राज लागू नहीं किया जाता, हमारा सरकार से किसी प्रकार का कोई समझौता नहीं है। और मैं अपने प्रदेश के हर पंचायत के पंच और सरपंच साथियों को बताना चाहता हूँ कि आप किसी के बहकावे में मत आएँ और इन अफवाहों से बचकर रहें। और एक दूसरा, कई जगह आज भी रेवाड़ी से एक साथी का फ़ोन आया था कि जो जनसंवाद प्रोग्राम है वो पंचायतों के ऊपर ज़बरदस्ती थोपे जा रहे हैं कि आप इनकी व्यवस्था करोगे। हम ये कहना चाहते हैं कि हम सरकार के जनसंवाद प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनेंगे। अगर कोई अधिकारी हमारी किसी भी पंचायत पर प्रेशर बनाता है तो उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे और उसके खिलाफ हम धरने प्रदर्शन करेंगे। हम सरकार के, के किसी भी गलत कार्य में सरकार का सहयोग नहीं करेंगे। एक नई पॉलिसी लेके आए ये प्रदेश में लोगों को ठगने की कि हर घर के बाहर एक प्लेट लगाई जाएगी, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। सरकार अपना प्रचार करना चाहती है और उसके पैसे मकान मालिक से लेना चाहती है। ये एक ठगी का नया जाल हरियाणा सरकार का है। अपने प्रचार भी करेंगे और लोगों को लूटने का काम भी करेंगे। हम उन सभी कार्यों का विरोध करते हैं। और एक अभी इन्होंने हर ब्लॉक वाइज एक वैन लगाई है जिसमें इनके अधिकारी होंगे और वो सरकार की नीतियों का गुणगान करेंगे, लेकिन इनकी नीतियाँ सभी की सभी गलत है, ये उनका गुणगान करेंगे और हम इनकी गलत नीतियों का हर लोकसभा क्षेत्र में एक जनवरी से स्टार्ट करेंगे। हर लोकसभा क्षेत्र में गांव दर गांव जाएँगे और जो सरकार की गलत नीतियां हैं, जिन गलत नीतियों के कारण आज आम जन बिल्कुल परेशान है, गरीब लोगों के राशन कार्ड काटे जा रहे हैं, किसी की पेंशन काट काटी जा रही है, हम इन लोगों का जमकर विरोध करेंगे लोकसभा चुनाव के अंदर। अगर ये हमारे पंचायती राज के पूर्ण अधिकार लागू नहीं करती, पूरे हरियाणा प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्र का विकास रुका हुआ है। किसी भी गांव के अंदर कोई भी कार्य बिल्कुल भी नहीं हुआ, चार चार महीने से टेंडर नहीं लगते, हर पैसा, शिवधाम का पैसा सीधा एक्शन ऑफिस में जाता है, तीन तीन चार चार महीने एक्शन उसके टेंडर नहीं लगाता, फिर चार चार महीने ठेकेदार नहीं आते। अगर वही पैसा पंचायतों के पास जाता, पंचायतें वही काम पंद्रह दिन में कर देती। तो मैं पूरे हरियाणा प्रदेश के सरपंच साथियों से, पंच साथियों से और आम जनता से ये कहना चाहता हूँ कि सरकार किसी भी प्रकार का गलत जो भ्रम फैलाना फैलाना चाहती है, उन अफवाहों से दूर रहें और ऐसे ही अपनी एकता के साथ और भाईचारे के साथ इनकी गलत नीतियों के खिलाफ हम अब हमारी लड़ाई जारी रखेंगे और जब तक ग्रामीण क्षेत्र के हक वापस नहीं मिलते, हमारा संघर्ष जारी रहेगा।
जो एक संकल्प यात्रा लेके आ रही है सरकार, उसको किस प्रकार देखते हैं?
ये कोई संकल्प यात्रा नहीं है, ये लोगों को गुमराह करने की एक साजिश है। ये अपनी नीतियों का जो झूठी नीतियां हैं, जिनसे ना किसी का विकास हुआ है, वो अपना एक जानबूझकर जनता में एक भ्रम फैलाना चाहते हैं कि सरकार ने ये किया, सरकार ने वो किया। विकास के नाम पर इन लोगों के पास गिनवाने के लिए कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ आने वाला चुनाव जाति और धर्म के नाम पर ही करवाएंगे ये लोग, और लोगों को बहका कर वोट लेकर और फिर ग्रामीण जनता के ऊपर अपने अत्याचार शुरू करेंगे। हर बार ग्रामीण जनता के साथ धोखा किया जाता है। किसी भी गांव के अंदर कोई भी बुनियादी सुविधाएं नहीं दी आज तक। जिन गांव की आबादी तीस तीस हज़ार की आबादी है, किसी भी गांव में आज तक सेक्टर क्यों नहीं काटे गए? गांव के अंदर कोई बुनियादी सुविधाएं नहीं दी जाती और सरकार ग्रामीण क्षेत्र को बर्बाद करने पे तुली हुई है। अब ये तालाब खोदे हैं, इनके अंदर इतना बड़ा घोटाला है। अगर इन की पूरे हरियाणा की जांच हो ना तो इसके अंदर इतना बड़ा घोटाला है, आप सोच भी नहीं सकते। एक एक तालाब का एक एक डेढ़ डेढ़ करोड़ रुपए का टेंडर होता है, जो पच्चीस से तीस लाख रुपए में काम हो जाता है। अगर यही कार्य पंचायतें करवाती, पहले पंचायत करवाती थी, गांव के गरीब लोगों को रोजगार मिलता। आज गांव के लोग रोजगार से ही वंचित रहे। ठेकेदार आते हैं, बड़ी बड़ी मशीनें लेकर आते हैं, दस दिन में खोद कर और गांव का पैसा हड़प कर चले जाते हैं। ये हर प्रकार से ग्रामीण क्षेत्र के लोगों के ऊपर आर्थिक रूप से भी और विकास के रूप में भी हर प्रकार से प्रहार किया जा रहा है। हम ये कहना चाहते हैं, हम बिल्कुल किसानों के साथ हैं, हम सभी ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं, हम भी किसान और मजदूर हैं सभी गांव के लोग। जो भी हमारे किसान साथियों का फैसला होगा, पूरे हरियाणा की ग्राम पंचायतें किसान यूनियन के साथ हैं। जो उनका आदेश होगा, हम उनके उनके आदेश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे, हर प्रकार से सहयोग करेंगे हम।